देखिए, इस वक्त हम दुजाना हाउस के बाहर मौजूद हैं। यहाँ पर जो चांदनी महल इलाका लॉकडाउन की वजह से सील किया हुआ है, जहाँ कुछ केसेस निकले थे, अब यहाँ ये बिल्कुल पूरी तरह से लॉकडाउन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब ये बंद है, यहाँ पर सारा इलाका बंद है, पूरा सील किया हुआ है। यहाँ पर सिर्फ चार बजे से सात बजे तक ही यहाँ पर खोला जाता है। इस तरह जैसे चदरें लगाई हुई हैं, इस तरह की चदरें इन्होंने पूरे इलाके में लगा रखी हैं। ये हमारे पीछे बिल्कुल बाज़ार मटिया महल है जो बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम कुछ लोगों से जानते हैं कि यहाँ के क्या हालात हैं। आज हम चूड़ीवालान में मौजूद हैं। लॉकडाउन की वजह से चांदनी महल में जो तकरीबन बावन केसेस आए थे, उसमें आप देख सकते हैं कि चारों तरफ से इस एरिया को सील कर दिया गया है। यहाँ चादरें लगी हुई हैं, उधर मटिया महल की तरफ भी चादरें लगी हुई हैं, इधर भी चादरें लगी हुई हैं। तुर्कमान गेट सिर्फ चार बजे से सात बजे तक शाम को खोला जा रहा है और सुबह दो एक घंटे के लिए खोला जाता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि सुबह इतनी भीड़ नहीं होती, लेकिन शाम को अक्सर भीड़ ज़्यादा हो जाती है। इस सिलसिले में हमारे पास ये सामाजिक कारकुन तैयब साहब मौजूद हैं, हम इनसे जानना चाहते हैं। सर, आपकी क्या राय है?
एक तो इन चद्दरों से परेशानी है, सरकार को थोड़ी सी यहाँ की सुध लेनी चाहिए और यहाँ के लोगों को, यहाँ के लोगों को जो परेशानी है उसको दूर करना चाहिए। ये सरकार जो फैसला कर रही है लॉकडाउन का अच्छा है, मगर लोगों की परेशानी भी सरकार को दूर करनी चाहिए।
अच्छा, जैसे लोग यहाँ पर आते हैं, सु-, सुविधा है, दूध का है, सब्जी का है, ये लोग आते हैं यहाँ पर, मिल रहा है टाइम, टाइम से मिल रहा है, महंगा मिल रहा है या सस्ता मिल रहा है?
नहीं, दूध वगैरह दूध वगैरह का तो यहाँ ठीक है। एक तो सब्ज़ी की यहाँ बहुत दिक्कत हो रही है, एक जैसे यहाँ कोई परचून की दुकान नहीं है, लेने के लिए आदमी को आगे पीछे जाना पड़ता है। जब यही होगा तो लोग जाएंगे नहीं, निकलेंगे नहीं लोग। जब लोगों को सामान नहीं मिलेगा जब भी लोग परेशान हैं।
देखिए, इनका ये कहना है कि ये जो चादरें लगी हुई हैं कोई परेशानी नहीं है, लॉकडाउन सही है, लेकिन हमें परेशानी ये है कि ये बंद है, तो यहाँ पर अगर बैरियर लगे हुए होते तो अगर खुलता है उस वक्त आदमी बआसानी से अपना सामान इधर से उधर उधर से इधर ला सकता है। लेकिन अगर आदमी को अब जाना है तो यहाँ से निकल कर पहले तुर्कमान गेट जाएगा, उसके बाद अंदर जाकर फिर पीछे यहीं आएगा और अगर यहीं से फिर इसी तरह से वापस जाएगा और ऐसा आएगा, पता चला इसमें सारा टाइम इसी में खाली हो जाएगा, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन लोगों की सुविधा का भी ख्याल रखना चाहिए। परचून की कोई दुकान नहीं है, सब्ज़ी कोई नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पर सारा खाली पड़ा हुआ है, तो लोगों की सुविधा का भी ख्याल, हालांकि लोगों के लिए। आओ, ये देख सकते हैं इस वक्त हम नई सड़क पर मौजूद हैं। यहाँ पर जो है कोई भी आदमी आ नहीं रहा है, सिर्फ ज़रूरतमंद हित के तहत आ रहे हैं। यहाँ पर दिल्ली पुलिस के जवान भी मौजूद हैं जो सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कर रहे हैं, मास्क लगाए हुए हैं। कई अगर ज़रूरत के तहत ही आता है तो उसको जाने दे रहे हैं, उसके अलावा नहीं जाने देते। सर, आपका नाम?
मेरा नाम S I Ashok Chaudhary.
Ashok Chaudhary ji, इस वक्त लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन हो रहा है। मैं देख रहा हूँ उधर चावड़ी में भी कोई नहीं दिख रहा, काजी हाउस की तरफ भी, और मैं जाऊँ मस्जिद जा रहा हूँ नमाज की वजह से। वहाँ पर
हाँ नहीं, लॉकडाउन का पालन हो रहा है, लेकिन कुछ लोग निकल रहे हैं, कुछ जरूरत वाले हैं, कुछ बेजरूरत वाले भी हैं।
बेज़रूरत वाले तो अलग से दिख जाते हैं।
बेजरूरत वालों को हम रोक देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये सैनिटाइज़र भी आप
हम्म। सैनिटाइजर हम यूज कर रहे हैं, हमें अपना थाने से भी मिल रहा और बाकी कुछ और लोग भी मदद कर रहे हैं।
Siyasi Taqdeer यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको सबसे पहले खबरें मिलती रहें।